तो गाइस कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आज आपका एक और नई वीडियो में। जैसे कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं अपने चेतक की service के बारे में। तो मेरी चेतक की FIRST SERVICE पेंडिंग थी और वो मैं करवा चुका हूँ। तो आज मैं आपको पूरा कुछ बताऊंगा कि service के बाद scooter में क्या चेंजेस आए और उन्होंने service में क्या किया, क्योंकि ये service नॉर्मल पेट्रोल scooters की तरह बिल्कुल नहीं थी। तो electric scooter है, तो मैं आपको बताऊंगा सब कुछ कि उन्होंने service में क्या-क्या किया और उसके बाद मुझे उस service का खर्चा कितना आया, वो मैं बिल की कॉपी भी आपको लास्ट में दिखाऊंगा। तो आज इसी सब के बारे में बात करेंगे, तो जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि service किस तरह से होगी और उसमें कितना खर्चा आएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये मैं चेतक को service सेंटर में ले आया हूँ। एक्चुअली ये बजाज का service सेंटर है, यहाँ पे अभी चेतक का service सेंटर बन रहा है। तो ये बजाज के service सेंटर में ही मेरे चेतक की स-, अ, service होनी थी, तो मैं इसको यहाँ लेके आया हूँ। देखो जैसे अपने पेट्रोल scooters में पहले सब कुछ हो जाता है, service हो जाती है, उसके बाद अपना scooter वॉश किया जाता है। और इधर सबसे उल्टा था, सबसे पहले इसको वॉश करने के लिए भेजा गया। आधा घंटा वेट करने के बाद मेरी, मेरा नंबर आया और देखो यार, ये चेतक के पूरा अंदर तक पानी डाल रहे हैं और फुल प्रेशर से डाल रहे हैं। मुझे इनफैक्ट डर लग रहा था कि कहीं चेतक को कुछ हो ना जाए, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो देखो पूरा इसको नहला देंगे ये, अंदर से भी बाहर से भी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छी खासी अपने पास आईपी रेटिंग है इसकी, तो पानी से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो वॉशिंग के बाद फिर चेतक को वो लेके आते हैं अपने पॉइंट पे, अ, जहाँ पे उनको service करना है। तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया, उन्होंने सबसे पहले जो अपना फुटरेस्ट वाला एरिया है, अ, जहाँ अपने पैर रखते हैं हम लोग, तो वहाँ पे से उसको खोला और उसमें आप ध्यान से देखना, इसमें है अपनी ऑक्सिलरी बैटरी, जो अपनी एक्स्ट्रा बैटरी रहती है, जिससे चेतक के सारे सेंसर्स काम करते हैं, फ्रंट हेडलाइट काम करती है, अपना बूट अनलॉक और लॉक होता है, तो वो सब चीज़ें, अ, ये छोटी सी बैटरी करती है। अ, जो मेन बैटरी है वो अलग है और ये छोटी सी बैटरी अलग है, वो सब सेंसर्स के लिए। तो जैसे आप देख सकते हो एक साइड की छोटी सी बैटरी लगी है ये, तो ये एक्स्ट्रा बैटरी है। तो इधर इन्होंने अपने मीटर्स वगैरह लगा के सब वोल्टेज वगैरह को चेक किया अच्छे से, और जो भी इधर सेंसर्स वगैरह हैं वो चेक हुए। इस सेक्शन के चेक होने के बाद इन्होंने इधर ऑक्सिलरी बैटरी की वोल्टेज वगैरह चेक करी, वो सब जो भी था इनका चेक करा मीटर्स के साथ। तो इसके बाद फिर इन्होंने जो मेन जो पार्ट था service का, इनके पास एक डिवाइस था, वो इन्होंने डिवाइस का मुझे रिकॉर्ड करने नहीं दिया, बट मैंने फिर भी फ़ोटो उसकी ले ली एक आध। इन्होंने आगे का प्रोसेस मुझे रिकॉर्ड करने से मना कर दिया था, मैंने भी बहस नहीं की, तो I was like कि ठीक है ओके, मना कर रहे हैं तो मैं मन, अ, रहने देता हूँ रिकॉर्ड करने के लिए। तो इन्होंने मेरे चेतक के साथ यहाँ पे ये डिवाइस को कनेक्ट किया उसके बाद ये डिवाइस कनेक्ट की उनके मोबाइल से। उनके मोबाइल में एक स्पेशल ऐप था जिसके साथ वो उनकी डिवाइस कनेक्ट हो गई। तो वो कनेक्शन होने के बाद मेरे Chetak की जितनी भी डिटेल्स थी, चाहे वो बैटरी की हेल्थ हो, चाहे वो सेंसर की डिटेल्स हो, चाहे वो वायरिंग की कोई भी चीज़ हो, वो सब चीज़ें उनके ऐप में शो होने लगी। तो उनके ऐप में अलग अलग सेक्शंस बन रखे थे जिन पे एक एक पे टच करके वो उसको अपडेट करते गए और करीब करीब आधे घंटे में ये सब प्रोसेस पूरा हो गया था, क्योंकि Chetak में कोई प्रॉब्लम नहीं थी तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। स्मूथली सब कुछ अपडेट हो गया आधे घंटे में। और ये सब चीज़ें अपडेट होने के बाद उन्होंने जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं जैसे ब्रेकिंग वगैरह या फिर साइड स्टैंड की ऑयलिंग या फिर बूट लॉक अनलॉक है उसकी ग्रीसिंग, तो वो सब चीज़ें इन्होंने नॉर्मली चेक करी और लास्ट में इन्होंने मेरे scooter को पॉलिश कर दिया और बस यही था। फिर मैं अभी आपको बिल की कॉपी भी दिखा देता हूँ।
तो ये seven hundred ten rupees total मेरा खर्चा है service का। ये आप डिटेल्स देख सकते हो, सब लिखा हुआ है।
तो यही सब था यार service में। तो तो अब मेन बात आती है service के बाद क्या हुआ। तो service से पहले ऐसा था कि मेरे Chetak में जब भी मैं रेंज चेक करता था ना, अगर मेरी बैटरी हंड्रेड परसेंट है फॉर एग्जांपल, तो मुझे वो रेंज दिखाता था एटी, एटी टू किलोमीटर्स मैक्सिमम। और अगर मेरी बैटरी फॉर एग्जांपल फिफ्टी परसेंट है तो मुझे रेंज हमेशा शो होती थी फोर्टी के करीब, मतलब इतना गैप हमेशा रहता ही रहता था। बट जब service हुई इंस्टेंट अपडेशन के बाद, मेरी बैटरी थी करीब फोर्टी परसेंट, तो मुझे रेंज दिखा रहा था वो फोर्टी टू किलोमीटर्स की, जो कि मेरे साथ पहली बार हुआ था यार, मुझे देख के काफ़ी अच्छा लगा। और उसके बाद मैंने घर आके अपने Chetak को हंड्रेड परसेंट चार्ज किया और मुझे उसने पहली बार रेंज दिखाई हंड्रेड एंड वन किलोमीटर्स की। वो आप देख सकते हो आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो मुझे ये देख के काफ़ी अच्छा लगा यार। तो अब मुझे नहीं पता कि ये रियल टाइम रेंज कितनी देगा, हंड्रेड एंड वन देगा या फिर पहले की तरह एटी, एटी फाइव, नाइन्टी के बीच में देगा। तो वो चीज़ हम एक बार दोबारा से टेस्ट करेंगे। तो बहुत जल्दी मैं आपके लिए service के बाद वाला रेंज का टेस्ट लेके आऊँगा, तो हम चेक करेंगे कि अब Chetak अपना एक्चुअल में एटी से अबव रेंज देगा या नहीं। तो बस यार फिलहाल तो video में यही था। अगर video में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी मिली हो या फिर video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और video को शेयर ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली video में। Thank you so much, take care, bye bye.